हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं C A P F assistant commandant U P S C की तरफ से जो एग्ज़ाम करवाया जाता है उसका PAPER 2 है यहाँ पर ये। तो ये PAPER 2 में यहाँ पर जो आप जानते होंगे GENERAL STUDIES ESSAY AND COMPREHENSION का जो है सेकंड पेपर ये आता है। इससे पहले फर्स्ट पेपर मैं बना चुका हूँ जिसका वीडियो यहाँ पर आप चैनल पर जाकर उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर इसमें जो टाइम है वो 3 घंटे का आपको टाइम दिया जाता है, 200 नंबर का ये पेपर होता है। तो यहाँ पर फर्स्ट पेज पे आपको जैसा कि आप देख पा रहे हैं इंस्ट्रक्शंस दिए हुए होते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही। यहाँ पर एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पर जो ये पेपर जो होता है वो बाइलिंगुअल होता है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही दिया हुआ होता है। और इसके अलावा अगर बात करूं कि यहाँ पर कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये जो पेपर होता है इसमें आपको जो है इंग्लिश मीडियम में एग्ज़ाम देना है, इंग्लिश में एग्ज़ाम देना है या फिर हिंदी में एग्ज़ाम देना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूं कि आपने जो एप्लीकेशन भरते टाइम जो भी यहाँ पर आपने जो लैंग्वेज चूज़ की होगी उसके हिसाब से जो फर्स्ट क्वेश्चन जो होता है ना उसके हिसाब से करना होता है। अगर आपने हिंदी चूज़ किया है तो आपको ये क्वेश्चन हिंदी में करना है केवल फर्स्ट क्वेश्चन, और अगर आपने इंग्लिश चूज़ किया है तो आपको इंग्लिश में करना है, तो केवल ये फर्स्ट क्वेश्चन के लिए। इसके अलावा जो जितने भी क्वेश्चन हैं सेकंड थर्ड फोर्थ बाकी सारे के सारे इंग्लिश में ही करने हैं, ये आपको हिंदी में करने ही नहीं है। चाहे आपने हिंदी चूज़ किया है चाहे आपने इंग्लिश चूज़ किया है, आपको इंग्लिश में ही वो करने पड़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड से लेके बाकी के जितने भी क्वेश्चन हैं। केवल फर्स्ट क्वेश्चन में ही आपके पास चॉइस होती है कि आप उसको हिंदी में करें या फिर इंग्लिश में करें। तो यहाँ पर जैसे कि पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से 4 पर लगभग 300 शब्दों में निबंध लिखिए। Write essays on any 4 of the following in about 300 words each. तो यहाँ पर 4 पे आपको दे-, जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपको यहाँ पर टोटल 6 टॉपिक दिए हुए हैं जिसमें से आपको 4 पर आपको निबंध लिखना है। और यहाँ पर जो है इसका हर एक क्वेश्चन 20 नंबर का है, तो यहाँ पर इसीलिए आपको 300 शब्दों में इसका आंसर देना है। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन है, भारत के सीमावर्ती देशों में चीन की आर्थिक नीति, Chinese economic policy in countries bordering India, यानी कि इंडिया के आसपास के जितने भी देश हैं उसमें यहाँ पर इन चीन की आर्थिक नीति कैसी है, क्या वहाँ पर काम करता है चीन। जैसे कि पाकिस्तान हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, इसके अलावा बांग्लादेश, श्रीलंका हो गए, इन पर यहाँ पर जो है चीन की आर्थिक नीति कैसी है इसके बारे में समझाना है। फिर सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर बी, वर्क फ्रॉम होम एक वरदान या अभिशाप, work from home a boon और अ बेन। तो यहाँ पर इसके बारे में बताना है कि वर्क फ्रॉम होम यहाँ पर ये किस तरीके कैसा है, यहाँ पर कैसे इसमें काम हो सकता है, क्या इसमें फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे। तो ये बोल भी रहा है यहाँ पर एक वरदान या अभिशाप, बून और बेन, तो इसके हिसाब से हमें बताना है क्या फ़ायदे और नुकसान हो सकते हैं इस, इसके हिसाब से। उसके बाद यहाँ पर थर्ड है फर्स्ट का, भारत में दलगत राजनीति एक फलता फूलता पारिवारिक व्यवसाय है, party politics in India is a flourishing family business. तो यहाँ पर जो है पार्टी पॉलिटिक्स में यहाँ पर फैमिली बिजनेस की तरह ये किस कैसे काम करता है इसको समझाना है। उसके बाद डी है बेरोजगारी और नई शिक्षा नीति, unemployment and the new education policy. तो यहाँ पर सबसे पहले तो बताना है कि बेरोजगारी क्या है, बेरोजगारी में यहाँ पर जो है कितना बेरोजगारी फैला हुआ है, मतलब करंट अफेयर्स के हिसाब से आपको बताना पड़ेगा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी क्या है ये आपको यहाँ पर बताना है, ये यहाँ पर जो है इस क्वेश्चन में समझाना होगा।
उसके बाद ई में यहाँ पर है शहरीकरण मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, urbanisation is hazardous to human health. तो ये समझाना है यहाँ पर कि जो शहरीकरण बढ़-, बढ़ता जा रहा है, यानी कि शहर लगातार जैसे धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं, तो यहाँ पर ये मानव स्वास्थ्य के लिए यानी कि ह्यूमन हेल्थ के लिए किस तरीके से हानिकारक है और क्या इसके फ़ायदे भी हो सकते हैं, ये भी यहाँ पर इस क्वेश्चन में समझाना होगा। 300 शब्दों में ये समझाना है। टाइम लिमिट बहुत कम होती है जिसकी वजह से आपको इसमें बहुत फास्ट काम करना होगा। एफ में यहाँ पर दिया हुआ है घुसपैठिए भारत की सुरक्षा के लिए खतरा है, इनफिल-, infiltrators are a threat to India security. तो यहाँ पर जो है घुसपैठिए जो होते हैं यानी कि सीमा पार करके इलीगल जो लोग आ जाते हैं भारत के अंदर, तो ये किस तरीके से भारत के लिए ख़तरनाक हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम इस, इस बात को समझ सकते हैं कि हर एक घुसपैठिया जो है केवल काम की वजह से या परेशान होकर नहीं आ सकता, कुछ आतंकवादी संगठन भी होते हैं जिसकी वजह से ये आते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से इसको समझाना है, ये मैं केवल एक एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, आप यहाँ पर इसको समझ सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद जैसा कि मैंने बताया फर्स्ट क्वेश्चन केवल होता है, हिंदी और इंग्लिश में चूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप यानी कि हिंदी में भी कर सकते हैं अगर आपने चूज़ किया है, और अगर इंग्लिश चूज़ किया तो इंग्लिश में कर सकते हैं। उसके अलावा सेकंड क्वेश्चन है, ये आपको इंग्लिश में ही करना है, जैसे कि write arguments for and against each of the following statements. तो यहाँ पर जो है ये स्टेटमेंट्स दो दिए हुए हैं, इनके लिए आपको जो है आर्ग्यूमेंट्स लिखने हैं। एक तो यहाँ पर उसके साथ में आर्ग्यूमेंट होना चाहिए यानी कि उसके खिलाफ नहीं जाना चाहिए, और एक उसके खिलाफ जाना चाहिए। तो दो तरीके से इसका आर्ग्यूमेंट लिखना है। ये दोनों क्वेश्चन भी यहाँ पर बीस बीस नंबर के हैं, इसका मतलब यहाँ पर इस, इसको आपको ढाई सौ से तीन सौ शब्दों में इसको भी लिखना पड़ेगा। जैसे कि ए है, elections in states should be held simultaneously, यानी कि इस सारे के सारे जो स्टेट्स हैं उनमें इलेक्शंस एक साथ होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, इसमें यहाँ पर आपकी क्या राय है। तो इसमें यहाँ पर इसके साथ में आप क्या पॉइंट्स लिख सकते हैं और इसके अगेंस्ट क्या पॉइंट्स लिख सकते हैं वो आपको बताना है। इसके आंसर्स में यहाँ पर जो है डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर मैं एक लिंक दे दूंगा पीडीएफ के, जिसके सारे के सारे इसके आंसर्स मैं उसमें बता दूंगा, ताकि आपको जो है एग्जाम के लिए हेल्प मिल सके कि किस तरीके से आंसर किए जाते हैं। उसके बाद बी पॉइंट में यहाँ पर दिए हुए farmer protest are politically motivated. तो यहाँ पर जो फार्मर प्रोटेस्ट हुआ था जो 2019 में शुरू हुआ था और अभी 2021 में ख़त्म हुआ नवंबर में, तो यहाँ पर जो है ये जो है किस तरीके से पॉलिटिकली मोटिवेट रहता है या रह सकता है, इसमें यहाँ पर इसके साथ में और इसके अगेंस्ट में आपको इसके कारण बताने हैं, स्टेटमेंट्स देने हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन। तो थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर write reports on the following in about 200 words each. तो यहाँ पर जो है 200 वर्ड्स में यहाँ पर जो है रिपोर्ट आपको लिखनी है, जैसे कि ए है oxygen cylinders crisis in Delhi, और बी में यहाँ पर पूछ रहा है poll violence in West Bengal. तो यहाँ पर जो है इन दो के इन दो पर यहाँ पर जो है आपको रिपोर्ट लिखनी है, और यहाँ पर जो है ये हर एक क्वेश्चन 10 नंबर का है, 200 शब्दों में इसका आंसर बताना है, ये भी इंग्लिश में ही इसका आंसर देना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर है फोर्थ क्वेश्चन, यहाँ पर कह रहा है attempt a précis of the given passage in one third of its length. Do not suggest a title. Write as far as possible in your own words. The précis must be written only in the précis format given below. यानी कि यहाँ पर आपको जो है ये प्रेसिस दिया हुआ है, जिसके बेसिस पे आपको यहाँ पर इसका वन थर्ड पार्ट यानी कि एक तिहाई हिस्सा आपको लिखना है अपने शब्दों में बनाकर। यहाँ पर ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है। अब यहाँ पर मैं इसका पैसेज आप इसको जो है खुद से पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं अगर पैसेज पढ़ूंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा ही लंबा बन जाएगा। तो यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर पढ़ सकते हैं। इसके अलावा मैंने इसका सॉल्यूशन, मैंने कहा कि डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ की लिंक दे दूंगा, जिसकी वजह मदद से आप इसका सॉल्यूशन पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर आप इसका जो है पैसेज पढ़ पा रहे हैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ, और यहाँ पर आप इसके साथ में ये भी देख पा रहे हैं कि ये जो है चार सौ पचासी फोर एटी फाइव वर्ड्स में आपको दिया हुआ है टोटल। इसका वन थर्ड पार्ट आपको लिखना है, वन थर्ड यहाँ पर जो है इसका लिखना है, यानी कि फोर एटी फाइव का वन थर्ड जो आपका निकल के आ जाएगा ये हो जाएगा वन सिक्सटी फाइव वर्ड्स, यानी कि लगभग आपको वन सिक्सटी फाइव वर्ड्स में आपका आंसर, आंसर होना चाहिए, तब आपको जो है पंद्रह नंबर में इसके नंबर दिए जाएंगे। तो ये तो हुआ फोर्थ क्वेश्चन। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं तो अब आता है यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन यहाँ पर जो है इसमें आपको जो है दिया हुआ है read the following passage and answer the questions that follow. यहाँ पर जो है आपको ये पैसेज पढ़ना है। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आपको पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, हर एक क्वेश्चन चार नंबर का है, तो बीस नंबर का टोटल क्वेश्चन है ये फिफ्थ क्वेश्चन। तो यहाँ पर पैसेज आप इसमें भी आप खुद से पढ़ सकते हैं उम्मीद करता हूँ। और यहाँ पर जो है पूरा पैसेज आपको दिखा देता हूँ ताकि आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर यहाँ पर जो है इसको आप जो है पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर जैसे कि ये पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, अब पैसेज में से ही इसके आंसर आपको देने हैं। आप देख पा रहे होंगे ये पांच क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं, तो इसके बेसिस, पैसेज के बेसिस पे इसके आंसर आपको देने हैं। वैसे अभी डिस्क्रिप्शन में फिर से मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ताकि आप इसके आंसर देख पाएँ। उसके बाद यहाँ पर आ जाता है आपके ग्रामर, ग्रामर का पार्ट। तो सिक्स्थ क्वेश्चन से आपके ग्रामर का पार्ट है, जिसमें यहाँ पर जो है तीन क्वेश्चन आते हैं सिक्स में, ए बी सी में। तो ए बी वाला क्वेश्चन है यहाँ पर rewrite the sentences as direct. तो यहाँ पर जो है जैसे कि पहला क्वेश्चन है the flowers Rana gave to Meena have withered. तो यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा the follow, the flowers given to Meena by Rana have withered, क्योंकि यहाँ पर पैसिव वॉइस में चेंज करना था तो यहाँ पर इसका आंसर ये हो जाएगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है the questions do not match the couch, the curtains also do not match the couch. तो यहाँ पर जो है इसमें करना है combine the sentences using neither nor. तो नाइदर और नॉर जोड़कर यहाँ पर सेंटेंस आपको नया बनाना है। तो इसका आंसर हो जाएगा neither the cushions nor the curtains match the couch. फिर थर्ड क्वेश्चन है Anil plays football in the evenings, he goes for swimming in the mornings. इसमें बताना है combine the sentence using not only but also. तो यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा not only does Anil play football in the evenings but he also goes for swimming in the morning. तो ये इसका आंसर हो जाएगा। फिर है fourth question, can your mother not go in the other car, change to affirmative. यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा your mother can go in the other car. फिर है fifth question, you never think of dash, fill in the blank using a reflexive pronoun. तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के हिसाब से यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास your self, यहाँ पर your self यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा इसमें। हालांकि मैं आंसर इसके वैसे भी दे, देने वाला हूँ।
आगे बढ़ते हैं, अब आता है यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन। तो फिफ्थ क्वेश्चन जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, तो सॉरी सिक्स्थ क्वेश्चन यहाँ पर है dash she was take talking on the phone her purse fell from her hand. तो यहाँ पर fill in the blank using the appropriate word because while. तो यहाँ पर जो है because या वाइल में से क्या आएगा, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा while she was talking on the phone her purse fell from her hand. Seventh है the godown in is infested dos my dash mice fill in the blank using a preposition. तो सेवन्थ में यहाँ पर आंसर हो जाएगा इसका विद माइस, यहाँ पर जो है इसका ये आंसर हो जाएगा। फिर है six eighth question, a great poet and essayist dash in this house fill in the blank using the correct form of live. तो एट्थ में यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा a great poet and essayist used to live, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा यूज्ड टू लिव, यहाँ पर जो है इसमें आंसर होगा इन दिस हाउस. फिर है ninth question, you are requested not to pluck the flowers. तो इसमें बताना है चेंज टू एक्टिव वॉइस यहाँ पर आना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा please don't pluck the flowers, ये इसमें आंसर हो जाएगा। फिर है टेंथ क्वेश्चन, ये है यहाँ पर Lavanya said to Pallavi did Priyanka have lunch with Shilpi, change to indirect speech. तो यहाँ पर आंसर होगा Lavanya asked Pallavi whether Priyanka had lunch with Shilpi. फिर है इसमें सिक्स्थ क्वेश्चन का B part, write one sentence each using the following words phrases to bring out their meaning clearly, do not change the form of the given words phrases. तो यहाँ पर जो है इसको आप वैसे अपने हिसाब से बता सकते हैं, उसके अलावा पीडीएफ में जो दूंगा उसमें भी आंसर आपको पता चल ही जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर लास्ट क्वेश्चन है सिक्स्थ का सी पार्ट, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है correct the following sentences without making any unnecessary changes. तो यहाँ पर जो है कोई भी चेंज हुए बिना ही यहाँ पर जो है इसका करेक्ट फॉर्म बताना है। तो जैसे कि पहला है help me to open the bottle, तो इसका आंसर हो जाएगा please help me to open the bottle, यहाँ पर ऐड हो जाएगा प्लीज़, यहाँ पर जो है ऐड हो जाएगा please help me to open the bottle. Second है ten kilometres are a long distance, तो यहाँ पर टेन किलोमीटर्स यहाँ आर नहीं होगा इज़ हो जाएगा यहाँ पर, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर है third, I you and my brother will go to the movie tomorrow, तो यहाँ पर इसमें आंसर हो जाएगा यू पहले नंबर पे आ जाएगा, you my brother and I will go to the movie tomorrow, ये इसका आंसर हो जाएगा। फिर है fourth, hardly did he open the door when the lights went off, तो इसमें आंसर हो जाएगा hardly had he open the door that the lights went off, यहाँ पर जो है हार्डली डिड की जगह आ जाएगा हैड, यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद फोर फिफ्थ क्वेश्चन है the sister and the brother congratulated one another on their success, तो फिफ्थ में यहाँ पर आंसर हो जाएगा the sister and the brother congratulated each other, यहाँ पर वन अनदर की यहाँ पर आ जाएगा ईच अदर, यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर होगा, यहाँ पर मतलब ईच अदर को यहाँ पर ऐड कर देना है वन अनदर की जगह। तो ये इसमें यहाँ पर इस तरीके से पेपर मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पेपर पूरा समझ में आया होगा और यहाँ पर पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि आपको इसके आंसर सारे पता चल सकें। उम्मीद करता हूँ यहाँ पर आपको वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आप इसी तरह से और भी वीडियोज़ देख सकें। Thank you.